सब्सक्राइब कीजिए रीना शर्मा चैनल पे और नए रेसिपीज़ की जानकारी के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। हेलो, नमस्ते। रीना शर्मा चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही फ़ेमस ढाबा स्टाइल आलू मटर की सब्ज़ी, जिसे रोटी और पूरी के साथ खाने पर ये और भी स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है एक मीडियम साइज़ टमाटर, जिसका पेस्ट बना लिया है। 100 ग्राम मटर, दो मीडियम उबले हुए आलू, जिसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है। एक बड़ा साइज़ प्याज बारीक कटा हुआ, दो चम्मच काजू का पेस्ट, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा, कुछ कसूरी मेथी, कुछ कटा हुआ हरा धनिया, डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर, दो हरी मिर्च कटी हुई, एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले एक कढ़ाई में मीडियम आंच पर तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब डालेंगे जीरा, हरी मिर्च, प्याज। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब डालेंगे टमाटर पेस्ट, धनिया पाउडर, हल्दी, जीरा और काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे मटर। अब मटर को नरम होने तक इसे धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद हल्के से चलाकर इसमें डालेंगे आलू। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे डेढ़ कप पानी, एक छोटा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, काजू का पेस्ट, गरम मसाला पाउडर। अब इसे ढककर 8 मिनट के लिए तेज आंच पर पकने देंगे। 8 मिनट के बाद इसमें डालेंगे हल्का सा मसलते हुए कसूरी मेथी, कटा हुआ हरा धनिया और मिक्स कर लेंगे। अब गैस को बंद करके सब्जी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। स्वादिष्ट आलू मटर की सब्जी बनकर तैयार है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.